हेलो फ्रेंड्स क्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें तो चलिए दोस्तों आज क जैटून का जो तेल होता है वहाँ के वालों के लिए और आपकी चाहत के लिए बहुत ही फाइदेमंस होता है लेकिन जब्कि आप कई ऐसी कंडिसेंस होती हैं जब आप इसका सेवन करते हैं तो इससे आपको कुछ नुफसान भी हो सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानतेáticas कि ऐलर्जिक रियाक्सिन हो सकता है यहने कि येदि किसी को जल्दी रियाक्षिन होता है या फिर किसी चीज्स चीज्स से Deshalbine obtकर यह फिर आपकेसाथ असाथ ही हो सकते के आपको जयतुन के ते से ऐनरजी हो जाए तो आप इसका वाइन ना करें इसके लाव़ा जैतूं के यह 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 चाल पर योदी आप इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके स्किन पर आपके कैशेश हमें को जरूरत नहीं होगी क्योंकि जैतून का तेल काफी ज़्यादा ओयली होता है काफी चिपचिपा होता है तो आप इसका सेवन मत करिए इसके अलाबा जैतून का तेल बहुत ही सुस्क तुचा के लिए काफी अच्छा विकल्प नहीं होते हैं तो भी आप इसका सेवन मत करिए इसके अलाबा ओलेवाइल की अधिक खपत रक्त चाप में भारी गिरावट पैदा कर सकती है यहने कि जिनको उच्छ रक्त चाप की सिकायत होती है उनके लिए फायदे मंद होता है लेकिन यदि आप इसका बहुत जादा सेवन करते हैं तो इ यदि आप जैतून का अधिक मात्रा में खाते हैं तो इससे आपका जो भजण है अनाभश्यक रूप से बन सकता है तो इस तरह से यदि आप इन कंडिशंस में जैतुन के तेल का सेवन करते हैं तो ये आपके लिए मुक्सान दायक हो सकता है उमेद करती हूं फिकशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके